Hello friends, welcome to my kitchen. आज मैं आप सभी के लिए मटर की एक बहुत ही tasty sabzi की recipe लेके आई हूँ, जो आपने शायद ही खाई होगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, बीच में स्किप मत कीजिएगा। तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। ये मैंने एक बड़े साइज़ का आलू लिया है और इसे हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। ये सब्जी जो हम घरों में अपने मटर आलू बनाते हैं उससे थोड़ी डिफरेंट है, तो आप इस रेसिपी को पूरा देखिए और ये सब्ज़ी आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। तो एक बार इस सब्ज़ी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें इस सर्दी के सीज़न में, क्योंकि मटर का ही सीज़न चल रहा है अभी और फ्रेश मटर का तो स्वाद ही अलग आता है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई करना बिल्कुल मत मिस कीजिएगा। देखिए, आलू को पीसेस में कट कर लिया है और आप देख सकते हैं मैंने इसको ना ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा पतला रखा है, मीडियम साइज़ रखा है इस आलू के पीसेस का। मैंने एक कढ़ाई में सरसों का तेल गरम करने रख दिया है। अगर आपके पास सरसों का तेल नहीं है तो आप जो भी ऑयल रेगुलर यूज़ करते हो वो ले सकते हैं, पर सरसों के तेल में इस सब्ज़ी का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैंने सरसों का तेल लिया है। अब हम आलू के पीसेस एक एक करके इसमें डाल देंगे। अब हम इन्हें दोनों तरफ से लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। हमें इन आलूओं को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। आलू दोनों तरफ से फ्राई हो चुका है और इन्हें फ्राई करने में पाँच से छः मिनट लगे हैं और अब हम इन्हें प्लेट पर निकाल लेंगे। अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। ये मैंने आधा कप मटर ली है और इसे हमें जार में पलट लेना है। हमने इसमें आधी चम्मच नमक डाला है और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच धनिया पाउडर।
और अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। ये हमने ब्लेंड कर लिया है और इसे हमने दरदरा ही रखा है, बहुत ही बारीक नहीं पीसा है। इसे हम एक बाउल में पलट लेंगे और मैंने वही जार लिया हुआ है। अब उस जार में हमने एक चौथाई कप धनिया डालना है और ये धनिया मैंने स्टेम सहित लिया है और इसको पानी से अच्छे से धो के रखा है और दो हरी मिर्च काट के डाल देंगे। और ये आधा इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी पीसेस में कट कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। ये मैंने एक चौथाई चम्मच नमक लिया है, आधा चम्मच जीरा, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे हम ब्लेंड करेंगे। अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसे ब्लेंड कर लिया है। इसको ना ज़्यादा गाढ़ा रखा है और ना ही बहुत पतला किया है। और अब कढ़ाई में दो चमचा तेल गरम करने रख दिया है। ये मैंने सरसों का तेल ही लिया है। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें जो हमने मटर को पीसा था उसे डाल देंगे और इसे हमें दो से तीन मिनट तक लगातार चलाते हुए भून लेना है। ऐसा करने से मटर का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। मटर को हमें अपनी डेली डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। ये वज़न घटाने में मदद करती है। ये प्रोटीन और फाइबर का भी अच्छा सोर्स है, जो हमारे शरीर में मौजूद शुगर की मात्रा को कंट्रोल करते हैं। इसमें विटामिन सी और विटामिन के भी पाया जाता है। विटामिन सी हमारे स्किन के लिए बहुत ही हेल्दी होता है। तो मटर को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए। अब मैंने उसी कढ़ाई में दो चमचा सरसों का तेल लिया है और ये गरम हो चुका है। आधी चम्मच जीरा डाला है और चुटकी भर हींग, आधी चम्मच हल्दी। अब हम इसमें हरे धनिए का पेस्ट जो हमने बना के तैयार किया था वो ऐड कर देंगे। अब इसमें मटर ऐड करेंगे जो दरदरी पीसी थी।
और एक कप पानी ऐड किया है। और अब इसमें बॉयल आने देंगे। देखिए, सब्जी में बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें आधा कप मटर ऐड करेंगे। ये मैंने उबली हुई मटर ली है, आप इसमें कच्ची मटर भी ले सकते हैं क्योंकि वो सब्जी में अच्छे से पक जाएगी। और इसे ढककर पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। देखिए, छः मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें जो हमने आलू फ्राई करे थे वो ऐड करूँगी। ये नमक ऐड किया है मैंने इसमें और आधी चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला ऐड किया है, आधी चम्मच अमचूर। अब सभी मसालों को अच्छे से सब्जी में मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे चार से पाँच मिनट तक ढक के अच्छे से कुक होने देंगे। देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं, सब्जी में बॉयल आ रहा है और ये अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसे हरे धनिए से गार्निश करेंगे। इस सब्जी का टेस्ट पूड़ी और कचौरी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है और गर्मा-गर्म रोटी पराठे के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो ये हमारी matar nimona ki sabzi बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगती है, तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। इस सर्दी के सीज़न में मटर की ये सब्ज़ी सभी को बहुत पसंद आएगी। और आप इस वीडियो पर Like share ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी ऐसी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए जो आपको मेरे चैनल पर रोज़ाना मिलती रहेंगी। Bye bye friends.